All viewers, I am Shivani Saxena, hope you are very well. So morning के सेवन ओ क्लॉक हो चुके हैं और today current affairs का टाइम हो चुका है। सो, आप नोटबुक और पेन लेके बैठ जाइए और जो today current affairs है उसकी जो इम्पोर्टेंट हेडलाइंस न्यूज़ होती है तो आप उसको नोट कर लीजिएगा। चलिए देखिए, इससे पहले जिन लोगों ने लास्ट वीडियो को नहीं देखा है वो लास्ट वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक हुई है तो आप उसको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बजट को लेके काफ़ी क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं जिसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं कि आज डेट क्या है। आज है थ्री फाइव और three five two thousand twenty two के बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए, जो हमारी फर्स्ट न्यूज़ है वो हमें बताती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना में कुल राशि का 58% मीडिया एडवोकेसी कंपनी पे खर्च। सो ये न्यूज़ देखिए, इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक योजना है जो कब शुरू की गई थी? 22 जनवरी को शुरू की गई थी 2015 में। 2015 में पानीपत हरियाणा में ये योजना शुरू की गई थी। सो, इतनी आपको नॉलेज होनी चाहिए जनरली। चलिए इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि सरकार ने बुधवार को राज्यसभा में बताया कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत 2014-15 से 20 और 21 तक कुल राशि कितनी खर्च हुई है? छः सौ तिरासी करोड़ रुपए खर्च इसमें हुए हैं, जिसमें कि जो 401 करोड़ यानी 58% मीडिया एडवोकेसी पे खर्च किए गए हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने बताया कि पिछले दो वर्षों में मीडिया एडवोकेसी कंपनी पे खर्च काफ़ी मतलब काफ़ी गिरावट उसमें आई है। सो, इसके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए कि काफ़ी गिरावट उसमें आई है, साथ ही कितना टोटल खर्च हुआ था, कितना परसेंट मीडिया को दिया गया था। ठीक है, इस सब के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए क्योंकि ये आपके एग्जाम के ऑल एग्जाम जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे कि डेरिल मिचेल ने इस किस जेस्चर के लिए जीता है 2021 का आईसीसी क्रिकेट अवार्ड। सो बात करें कि टी ट्वेंटी विश्व कप में क्या हुआ था कि 2021 में सेमीफाइनल में इंग्लिश स्पिनर जो आदिल थे, आदिल रशीद को गलती से ब्लॉक करने के बाद रन लेने से इनकार करने की न्यूजीलैंड में एक डेरिल मिचेल ने 2021 में आईसीसी जो अवार्ड है वो जीत लिया है। आईसीसी ने लिखा कि मिचेल ने एक हाई प्रेशर चेंज में सहित को रशीद को बाधित करने की बात मानते हुए आसान सिंगल लेने से मना किया था। तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ है कि जो डेरिल मिचेल हैं वो उन्होंने 2021 का आईसीसी अवार्ड जीत लिया है। साथ ही जो इंग्लिश स्पिनर थे आदिल आदिल रशीद, तो उनको गलती से ब्लॉक करने के बाद जो रन इनकार लेने से मना कर दिया था। तो इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की। देखिए वंदे भारत ट्रेन के दूसरे वर्जन अप्रैल 2022 से शुरू होगी। ठीक है, रेल मंत्री तो इन्होंने ये कहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में वंदे भारत ट्रेन के बारे में। सो अभी तक तो इसका फर्स्ट ही वर्जन चल रहा है। देखिए रेल मंत्री जो है अश्विनी जो वैष्णव ने कहा है कि फ़िलहाल वंदे मातरम जो ट्रेन है उसका पहला वर्जन चल रहा है और उसका दूसरा वर्जन आने वाला है। कब आने वाला है? 2022 में ही वो आ जाएगा। लेकिन उन्होंने कहा कि अभी इसका उत्पाद हो रहा है, साथ ही अप्रैल 2022 में इसके दूसरे वर्जन की जो टेस्टिंग है वो भी शुरू हो जाएगी। और जो विकल वैष्णव है उन्होंने कहा कि इस साल अगस्त सितंबर से फैक्ट्री के हर महीने इसकी सात से आठ ट्रेनें निकलेंगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको पता होना चाहिए, आप इसको भी नोट करिएगा और इसको अपने माइंड में फिट कर लीजिएगा, ठीक है। सो ये भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की कि 24 साल के अंदर में 19 वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया कभी नहीं हारा भारत, ऑस्ट्रेलिया से कभी भी भारत नहीं हारा है। देखिए बात करें यहाँ पे कि जो 19 विश्व कप में उसके दूसरे सुपर लीग जो सेमीफाइनल में आज भारत का सामना ऑस्ट्रेलिया से होने वाला है। भारतीय टीम अभी तक टूर्नामेंट में एच है। खिलाड़ियों ने कई खिलाड़ियों के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद भी टीम के पर इसका कोई भी प्रदर्शन नहीं दिखाई पड़ा है। वहीं ऑस्ट्रेलिया ग्रुप राउंड के दूसरे मैच में श्रीलंका से हार मिली थी और अगर वहीं दूसरी ओर देखा जाए तो भारत के क्वार्टर फाइनल में बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को हराया था। सो ये भी काफ़ी अच्छी न्यूज़ है कि जो अगर 24 साल के अंडर में अगर देखा जाए आपको कि जो 19 वर्ल्ड कप है ऑस्ट्रेलिया से कभी भारत नहीं हारा है और जो भी अगर कोरोना पॉजिटिव होने के बाद भी टीम पे इसका कोई भी प्रदर्शन असर नहीं पड़ा। तो इसके बारे में भी आपको फुल नॉलेज होना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की कि रक्षा मंत्रालय वायुसेना ने अब स्थायी तौर पे करेगा महिला लड़ाकू पायलटों की नियुक्ति। सो देखिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, काफ़ी बेस्ट है। देखिए अगर इसके बारे में हम लोग बात करें तो हमें पता चलेगा कि भारतीय वायुसेना में महिलाओं की लड़ाकू पायलटों के तौर पे परमानेंट भर्ती होगी। फैसला अगर देखा जाए कि फैसला भारत की नारी शक्ति क्षमताओं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के महिला शक्तिकरण को लेकर प्रतिबद्धता का प्रमाण है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने मंगलवार को ये जानकारी दी। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से प्रतिष्ठित जो राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी है, अकेडमी में महिलाओं को प्रवेश मार्ग प्रशस्त करने के महिला महीनों बाद इसका ऐलान किया गया है, महिलाओं बाद ये फैसला लिया गया है। सो आप लोगों को पता होना चाहिए कि न्यूज़ क्या है कि जो लड़ाकू पायलट हैं, महिला लड़ाकू पायलट, उनकी परमानेंट अब भर्ती होगी। और अगर नारी शक्ति क्षमताओं के बारे में आपने कब बहुत अच्छे से सुना होगा, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं महिला शक्तिकरण की वो बात करते हैं, उसकी प्रतिबद्धता का ये प्रमाण है, उन्होंने ऐसा कहा है। सो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं तो आप इसको नोट भी कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ को कि मोदी सरकार ने बजट की से कई जुड़ी जो परंपराएं हैं उसमें बदलाव हुआ था। देखिए इससे पहले आपको बता देती हूँ कि जो पहले बजट था, चलिए पढ़ लेते हैं इसको कि केंद्रीय वित्त मंत्री जो निर्मला सीतारमण जी हैं वो हर बार क्या करती हैं, एक फरवरी को बजट पेश करती हैं और आज तीन फरवरी है और एक फरवरी को बजट को पेश कर चुकी हैं, जिसके बारे में बजट की फुल नॉलेज आपको वीडियो में दी गई है लास्ट वीडियो में, करंट अफेयर की लास्ट वीडियो में। सो, जो न्यू व्यूअर्स हैं उन्होंने वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाके उस वीडियो को देखें, क्योंकि बजट आपका जीएस जो इको का पेपर होता है इकोनॉमिक्स का, उससे रिलेट करता है, उसका एक टॉपिक है, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी को बजट के बारे में नॉलेज होना चाहिए, फुल नॉलेज होना चाहिए, डीपली नॉलेज होना चाहिए। तो उसके लिए आपको वीडियो को फुल देखना होगा, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है, आप उसको देख लेना। तो देखिए देखते हैं कि जो बजट से जुड़ी कई परंपराएं हैं जिसमें क्या बदलाव हुआ है। देखिए जो निर्मला सीतारमण जी हैं वो मोदी सरकार का दसवां आम बजट पेश करेंगी। बता दें कि मोदी सरकार ने बजट से जुड़ी जो परंपराएं हैं वो बदली हैं। पहले 28 से 29 फरवरी को बजट पेश किया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब 1 फरवरी को बजट पेश किया जाता है, बजट पेश हुआ है। 2016 से अब रे 2016 में क्या होता था कि पहले रेल बजट अलग से पेश होता था, लेकिन 2016 में क्या होता कि अरुण जेटली ने इसे संयुक्त रूप से पेश किया था। इसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। कि पहले 28 या 29 को पेश होता था, लेकिन अगर अब देखा जाए तो अब किसको होता है, वन फाइव को। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की कि छत्तीसगढ़ एक ऐसा राष्ट्र है, एक राशन कार्ड लागू करने वाला देश का पैंतीसवां राज्य बन गया है। देखिए इसको लेके क्वेश्चन भी बन सकता है कि एक राशन कार्ड लागू करने वाला ऐसा कौन देश का कौन सा पैंतीसवां राज्य बना गया है, तो इसका आंसर होगा छत्तीसगढ़। देखिए जान लेते हैं इसके बारे में कि जो छत्तीसगढ़ एक राष्ट्र एक राशन कार्ड लागू करने वाला देश का पैंतीसवां राज्य बन गया है। जो प्रवासी लाभार्थी हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत देश की किसी भी राशन की दुकान से सस्ती दर पे खाद्यान्न प्राप्त कर सकेंगे। साथ ही जो उपभोक्ता हैं, उपभोक्ता मामलों में मंत्रालय ने कहा कि एक राष्ट्रीय के एक राशन कार्ड योजना के अंतर्गत 35 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की 96.8% आबादी को आच्छादित किया जा चुका है। साथ ही मंत्रालय ने कहा कि एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना 2019 में लागू की गई थी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आप इसे भी नोट कर लीजिएगा, माइंड में अपनी फिट कर लीजिएगा। नहीं समझ आता है तो वीडियो को सेकेंड टाइम ज़रूर देखिएगा। सो चलिए आते हैं हम टुडे इंपॉर्टेंट current affairs के जो क्वेश्चन होते हैं उस पर जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं।
देखिए जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि हाल ही की खबरों में रही अनसेट्रल यूएन एजेंसी किस क्षेत्र से जुड़ी हुई है? तो इसका आंसर होगा दिलावा, दिलावा इंसॉल्वेंसी। ओके, सो आप इसको पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि हाल ही में जो खबरों में रही है अनसेट्रल एजेंसी, तो वो किससे जुड़ी हुई है, तो उसका आंसर होगा दिलावा इंसॉल्वेंसी। तो चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे इसको डिटेल्स में जानने की। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कानून पर संयुक्त राष्ट्र आयोग United Nation Commission on International Trade Law UNCITRAL सीमा पार दिलावा के मॉडल कानून 1997 सीमा पर दिलावा पर सबसे व्यापक रूप से स्वीकृत कानून ढांचा है। आर्थिक सर्वेक्षण ने कुछ संसाधनों के लिए अनसेट्रल कानून को अपनाने का सुझाव दिया। इसे सिंगापुर, ब्रिटेन, अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका और कोरिया जैसे 49 देशों में अपनाया है। दिलावा कानून समिति के अनसेट्रल को अपनाने की सिफारिश की थी। सो देखिए ये काफ़ी इम्पोर्टेंट न्यूज़ है कि जो खबरों में अनसेट्रल यूएन जो यूएन एजेंसी है वो रही है, तो वो किस क्षेत्र से जुड़ी हुई है, जैसे इंसॉल्वेंसी से वो जुड़ी हुई है। साथ ही United Nation Commission on the International Trade Law जो है ये अनसेट्रल, ये सीमा दिलावा के जो मॉडल कानून है 1997, तो ये एक व्यापक और स्वीकृत कानूनी ढांचा है। और ये किन किन देशों से जुड़ा हुआ है, लाइक बोला जाए कि सिंगापुर, ब्रिटेन, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया, अमेरिका, सो ऐसे बहुत सारे देश हैं, 49 देशों ने इसे अपनाया है, जिसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए कि ये होता क्या है। होप आपको पता चल गया होगा। फर्स्ट क्वेश्चन इस क्लियर हो चुका है। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन। सेकंड जो क्वेश्चन है वहाँ पे हमसे पूछा गया है कि किस मंत्रालय, किस केंद्रीय मंत्रालय ने services health assistance of teleconsultation start पहल की शुरुआत की है। तो इसमें इसका आंसर होगा रक्षा मंत्रालय। रक्षा मंत्रालय ने इसकी शुरुआत की है। देखिए अगर यहाँ पे आपको बताया जाए कि जो केंद्रीय मंत्री, देखिए अगर यहाँ पे बात करी जाए कि सर्विसेज जो हेल्थ असिस्टेंस और टेलीकंसल्टेशन जो सेहत है, सेहत योजना शुरू की गई थी, इसका जो उद्देश्य था कि पूर्व सैनिकों के जो सेवारत सैन्य कार्मिकों के लिए दवाओं की होम डिलीवरी प्रदान करना। इस योजना को पहले कहाँ शुरू किया गया था? दिल्ली में इसको शुरू किया गया था, दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में इसको शुरू किया गया था। और भविष्य में इस योजना को अधिक से अधिक स्टेशनों को विस्तारित से किया जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि जो केंद्रीय रक्षा मंत्रालय हैं और ये जो सेहत योजना है ये कहाँ शुरू की गई थी और इसका मेन उद्देश्य क्या था। देखिए सैनिक और जो कर्मी हैं उनके दवाओं का जो होम डिलीवरी प्रदान करना था, इस सेवा, इस योजना का जो उद्देश्य था, ठीक है, उद्देश्य जो है वो है क्या है ये आपको पता होना चाहिए। साथ ही ये जो योजना फर्स्ट टाइम कहाँ स्टार्ट की गई थी, ये दिल्ली में शुरू की गई थी, तो इसके बारे में भी आपको पूरी नॉलेज होना चाहिए। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए जो वैरक्षाम है हम इसको बोल सकते हैं कि वी प्रोटेक्ट, और साथ ही जो भारत के किस जो शल बल का आदेश ये वाक्य है, तो इसका आंसर होगा कि भारतीय तटरक्षक बल का ये एक आदेश वाक्य है। तो इस किस आ, का है तो आपको पता होना चाहिए कि भारतीय तटरक्षक बल का वाक्य है ये। साथ ही देखिए भारतीय तटरक्षक बल इंडिया कोस्ट गार्ड आईसीजी ने 1 फरवरी 2022 को अपनाया छियालीसवां स्थापना दिवस मनाया। यह वह रक्षाम किससे लिया गया? देखिए संस्कृत का ये शब्द जो आपको पता होगा, बी प्रोटेक्ट के आदेश वाक्य की दुनिया का चौथा सबसे बड़ा तटरक्षक बल है। आपको याद रखना है कि क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा चौथा तटरक्षक ये बल है। भारतीय तटरक्षक का बल उद्घाटन 1978 में सात सत्ता प्लेटफॉर्मों के साथ किया गया था। कितने के साथ किया गया था? सात सतह प्लेटफॉर्मों के साथ इसका उद्घाटन किया गया था। कब किया गया था? 1978 में किया गया था। तो इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की। स्पाइक वैक्स, स्पाइक वैक्स जिसे यूएस फीडीए एफडीए के पूर्ण स्वीकृत मिली निर्माण किस फार्मा कंपनी द्वारा किया गया? तो मॉडर्ना इसका आंसर होगा। देखिए अगर बात करें कि स्पाइक वैक्स जो नामक कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को 18 वर्ष और उससे अधिक उम्र के लोगों में उपयोग के लिए अमेरिकी खाद्य और औषधि प्रशासन से पूर्ण स्वीकृत मिली है। अगर फाइजर फाइजर के लिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो कम्युनिटी है कि इसके बाद भी जो एफडीए है, एफडीए से पूर्ण जो अनुमोदन प्राप्त करने वाला ये दूसरा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन रहा है। साथ ही यह अमेरिका के लाइसेंस प्राप्त करने वाला मॉडर्ना का पहला उत्पादक भी है। तो देखिए इसके बारे में आपको आंसर पता होना चाहिए कि इसका आंसर क्या होगा कि जो स्पाइक वैक्स है जिसे यूएसएफडीए द्वारा पूर्ण स्वीकृति मिली है और इसका निर्माण किस फार्मा कंपनी द्वारा किया गया, तो मॉडर्ना इसका आंसर होगा। ये कंपनी है जिसमें जो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है, जहाँ पे ये दूसरा वैक्सीन है जिसके बारे में ये एक मॉडर्ना कंपनी का पहला उत्पाद भी ये रहा है। सो, इसके बारे में भी आपको फुल नॉलेज होना चाहिए। तो देखिए ऑलमोस्ट आपकी जो ऑल कंप्लीट हो चुकी है न्यूज़ जो इम्पोर्टेंट थी, साथ ही जो आपके इम्पोर्टेंट फाइव क्वेश्चंस थे वो भी कंप्लीट हो चुके हैं। अब डिपेंड करता है आप लोगों के ऊपर कि आप लोग किस तरीके से वीडियो को वॉच कर रहे हैं और इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। अगर कोई भी डाउट रहता है आप लोगों का तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में क्लियर कर लीजिएगा। ओके, एंड वीडियो को मैंने स्किप किए देखिएगा, एक बार नहीं समझ आता है तो इसको वन टाइम सेकेंड टाइम ज़रूर देखिएगा, और फिर भी नहीं समझ आता है तो मैं किस लिए हूँ, आप मुझसे डाउट क्लियर करेंगे, कमेंट बॉक्स में राइट कर देना। और जो आपका क्वेश्चन है मन में स्टडी को लेके वो भी आप कमेंट बॉक्स में राइट कर देना। उसका एक दिन लाइव सेशन रखा जाएगा संडे को, जिसमें आपके ऑल डाउट्स क्लियर किए जाएंगे।
ठीक है। सो आप, आपके मन में जो भी कोई क्वेश्चन है स्टडी को लेके आप उसको पुटअप कर सकते हैं कि जीएस की तैयारी कैसे करना है, क्या सिलेबस पढ़ना है, एक्स वाई चैट को कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो आप उसको राइट कर देना। And thank you so much for watching this video.